हेलो बच्चों, सो थर्मल Physics सीरीज में आज हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक छेड़ने वाले हैं, शुरू करने जा रहे हैं, जिसका नाम है K T G, kinetic theory of gases and thermodynamics. बच्चों जैसे नाम से ही पता चल रहा है Kinetic theory of gases मतलब हमें गैसेस के बारे में स्टडी करनी है। अगर आप बात अगर आप बहुत ध्यान से देखोगे बच्चों तो six class, seventh class, eighth, nine, tenth में भी गैसेस के बारे में कुछ तो बताया जाता है। तो अगर हम उसको रिकॉल करें तो गैसेस की क्या प्रॉपर्टी होती है बच्चों, कि जो इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस है, इंटरमॉलिक्यूलर डिस्टेंस है मॉलिक्यूल्स के बीच में वो बहुत ही कम है। इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स बहुत ही ज्यादा वीक है। क्लियर है एकदम। उसकी कोई फिक्स वॉल्यूम नहीं होती, जिस भी कंटेनर में आप डाल दोगे वो उसी वॉल्यूम को ऑक्यूपाई कर लेता है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? ये बेसिक बेसिक से पॉइंट आपको पता ही है, लेकिन अब हमें डिटेल में एनालिसिस करना है गैसेस को। अगर बच्चों मैं आपसे एक बात पूछूं कि मान लो मुझे इसकी स्टडी करनी है, इस पेन, इस मार्कर की स्टडी करनी है, तो मुझे इसके मास के बारे में पता होना चाहिए, इसकी मोमेंट ऑफ इनर्शिया, इस पे लगने वाला टॉर्क, फोर्स, इसका एक्सेलरेशन, वेलोसिटी, ये सब पता होना चाहिए। लेकिन बच्चों मान लो मैं कहूं एक चैम्बर है मेरे पास और उसमें गैस भरी हुई है, आपको उसकी स्टडी करनी है। That means आपको किस किस चीजों का ज्ञान होना चाहिए बच्चों, प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर एंड एक और चीज जिसे हम बोलते हैं नंबर ऑफ मोल्स, जिसको हम बहुत डिटेल में बात करने वाले हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? फिलहाल प्रेशर, वॉल्यूम और टेम्परेचर, ये तीन पैरामीटर तो आपको पता होना ही चाहिए बच्चों। क्लियर है एकदम। और बच्चों ध्यान रखना, यही वो तीन पैरामीटर हैं जो कि किसी भी किसी भी गैस की एक स्टेट को डिफाइन करते हैं कि भाई इसका प्रेशर इतना है, इसकी वॉल्यूम इतनी है और इसका टेम्परेचर इतना है। अब ये जो चैप्टर है बच्चों, ये चैप्टर, ये अध्याय, ये कंसेप्ट प्रेशर, वॉल्यूम और टेम्परेचर को सिस्टम के मतलब कि गैस के मोमेंटम, गैस की स्पीड, इन सब के साथ संबंध जोड़ता है, इन सब को कोरिलेट करता है। मतलब प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर का इफेक्ट, प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर का रिलेशन हम मोमेंटम और अपना वेलोसिटी, स्पीड, इन सब के साथ यहाँ पर हम देखने वाले हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अब बच्चों एक एक करके प्रेशर, वॉल्यूम और टेम्परेचर की अगर मैं छोटे सा शॉर्ट शॉर्ट में, ऑल्दो हम इसको डिस्क्राइब करेंगे बहुत डिटेल में, थर्मोडायनेमिक्स में तो बहुत डिटेल में स्टडी करेंगे, लेकिन अगर मैं इन शॉर्ट में बात कर लूं प्रेशर, वॉल्यूम और टेम्परेचर की, तो बच्चों देखो प्रेशर क्या है। अगर आप बहुत ध्यान से देखोगे, एक गैस चैम्बर है, सॉरी एक चैम्बर है, उसमें गैस भरी हुई है, उसके जो मॉलिक्यूल्स हैं वो धड़ाधड़ रैंडम ब्राउनियन मोशन कर रहे हैं, धड़ाधड़ मूव कर रहे हैं, अच्छी खासी रफ्तार होती है। जब मान लो बच्चों वो पार्टिकल्स किसी भी एक सरफेस पर टकरा रहे हैं तो कुछ मोमेंटम उसको ट्रांसफर कर रहे हैं, और rate of change of momentum with time या फिर rate of change of rate of transfer of momentum with time is known as force. मतलब ये molecules wall of the container पर फोर्स लगा रहे हैं और force per unit area is known as pressure. तो जो प्रेशर की हम बात करते हैं बच्चों, वो प्रेशर होता है ड्यू टू कोलिजन। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? जो गैस मॉलिक्यूल्स हैं जो कि कंटेनर की वॉल से कोलाइड होकर जो फोर्स लगाते हैं, जो प्रेशर एग्जर्ट करते हैं, उसी को हम बोलते हैं प्रेशर। उसी के बारे में हम बात करते हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? प्रेशर क्लियर है? फिर बोल रहा हूं, अभी शॉर्ट में हम बात कर रहे हैं, डिटेल में एनालिसिस करना है, एक एक चीज को डिटेल में एनालिसिस करना है। क्लियर है एकदम? वॉल्यूम, अगर मैं बात करूं वॉल्यूम की तो सिंपली बच्चों volume occupied by the gas molecule, that means volume of the container is known as volume. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? और टेम्परेचर के बारे में तो हम बहुत डिटेल में बात कर ही चुके हैं। जो सिस्टम का टेम्परेचर होगा वही टेम्परेचर की बात होगी। अब ये टेम्परेचर क्या बताता है बच्चों, ध्यान रखना, प्रूव भी करेंगे। टेम्परेचर बेसिकली बताता है energy, average energy per molecule. हर मॉलिक्यूल की एवरेज एनर्जी बताता है टेम्परेचर। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर है? एक का टेम्परेचर है बीस डिग्री सेल्सियस, एक का टेम्परेचर पचास डिग्री सेल्सियस। इसका सिंपली मतलब ये है, जो कंटेनर पचास डिग्री सेल्सियस पे है उसके अंदर जो मॉलिक्यूल्स हैं उन सभी मॉलिक्यूल्स की एवरेज एनर्जी एवरेज एनर्जी बीस डिग्री वाले सेल्सियस वाले मॉलिक्यूल्स की एनर्जी से ज्यादा है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? मतलब टेम्परेचर जो है simply it is simply a parameter of measuring the energy. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या ये तीनों पॉइंट्स क्लियर है? पीवीटी बहुत इंपॉर्टेंट है ये, फिर बोल रहा हूं डिटेल में बात तो करनी ही है। Pressure, volume and temperature. फिलहाल KTG में Kinetic theory of gases में इन्हीं तीन मॉलिक्यूल्स को हम अलग अलग तरीके से रिलेट करेंगे। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर है? अच्छा बच्चों, अगर हम बात करें, मान लो मेरे पास एक चैम्बर है, उसमें गैस भरी हुई है, क्लियर है एकदम? हीलियम हो सकती है, ऑक्सीजन हो सकती है, एक्स वाई जेड कुछ भी हो सकती है, क्लियर है एकदम? अब देखो बच्चों, जैसे मान लो इसके इसका इसको मुझे मेजर करना है, इसके मा, इसका मास मेजर करना है मुझे, मैं इसकी क्वांटिटी बतानी है, तो मैं केजी या ग्राम में बताऊंगा। लेकिन बच्चों गैस के केस में हम केजी ग्राम से ज्यादा नंबर ऑफ मोल्स को प्रेफर करते हैं। कंसेप्ट दिया था एवोगैड्रो साहब ने, एक कंसेप्ट दिया था एवोगैड्रो साहब ने, मोलर सैंपल। केमिस्ट्री में भी आपको पढ़ाया जाता है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? केमिस्ट्री में भी आपको पढ़ाया जाता है। अब what do you mean by mole, वो आप समझें। What do you mean by moles, उसको आप बहुत अच्छे से समझें। इवन एक ये एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशन है और ये जो आगे जाकर के लॉ बना जिसको हम बोलते हैं एवोगैड्रोज लॉ, साइंटिस्ट का नाम है एवोगैड्रोज लॉ। एक नंबर भी आएगा जिसको हम Avagadro's number भी बोलते हैं, केमिस्ट्री में आपको पढ़ाया गया होगा। अब ये एवोगैड्रोज लॉ क्या है बच्चों, उसको ध्यान से सुनिए। उन्होंने बताया कि मान लो आप तीन चार कंटेनर ले लो, उसमें अलग अलग गैस भर लो। क्या बोला उन्होंने? तीन चार कंटेनर ले लीजिए और उसमें अलग अलग गैस भर लो आप। क्लियर है एकदम?
अब उन्होंने कहा इन तीनों चारों पांचों जितने भी आपने कंटेनर ले रखे हैं उनके दो पैरामीटर आप फिक्स कर दो सभी के, प्रेशर और टेम्परेचर। क्या बोला उन्होंने? प्रेशर और टेम्परेचर सभी के फिक्स कर दो। और उन्होंने एक्सपेरिमेंटली ये बताया कि अगर प्रेशर और टेम्परेचर सभी का फिक्स है तो हर एक चैम्बर के इक्वल वॉल्यूम में आपको इक्वल नंबर ऑफ पार्टिकल्स मिलेंगे, and that equal number of particles experimentally come out to be बच्चों, come out to be six point zero two three into ten raise to the power twenty three बच्चों। और इसी को, इसी फिगर को उन्होंने वन मोल का नाम दिया बच्चों। इसी फिगर को उन्होंने क्या दिया, नाम दिया? वन मोल। और यही क्या है? एवोगैड्रोस लॉ, सिद्धांत ऑफ एवोगैड्रोस साहब। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या Mole concept आपको समझ में आ रहा है? What do you mean by one mole आपको समझ में आ रहा है? उन्होंने क्या बोला, different different n number of chambers आप ले लीजिए, सभी का प्रेशर और टेम्परेचर सेम मेंटेन कर दीजिए, और अगर उन सभी चैम्बर्स के आप इक्वल वॉल्यूम लोगे तो इक्वल वॉल्यूम में आपको इतने नंबर, सभी में इतने नंबर मिलेंगे, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स मिलेंगे उस गैस के, and that number will come out to be six point zero two three into ten power twenty three, and उसी को उन्होंने नाम दिया Avagadro's number, and it is denoted by N A, it is denoted by capital N A. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? और इसी को क्या बोलते हैं बच्चों? One mole. Clear है एकदम? आज के बाद मोल में कोई दिक्कत नहीं आएगी, मैथमेटिकल एक्सप्रेशन भी हम देखेंगे, अभी मोल को समझिए। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर है एकदम? अच्छा, हमें समझ में आ गया भाई मोल, नंबर ऑफ मोल्स क्या है। अब मान लीजिए मैं कहूं बच्चों कि एक गैस चैम्बर है, उसमें फाइव मोल्स गैस है, फाइव मोल गैस है। इसका क्या मतलब है बच्चों? फाइव मोल गैस का क्या मतलब है? उसमें कितने पार्टिकल होंगे? Five into six point zero two three into ten power twenty three. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या कंसेप्ट एकदम क्लियर हो रहा है आपका? मोलर कंसेप्ट एकदम क्लियर है बच्चों? अब देखो बच्चों, इसको हम मैथमेटिक्स से रिलेट करते हैं, सुनिए जरा। <clears throat> और जो भी पैरामीटर्स मैं लिख रहा हूं थ्रू आउट अपनी सीरीज में वही पैरामीटर इस्तेमाल करूंगा, तो आप उनको बहुत ध्यान से सुनिएगा। मान लो एक गैस चैम्बर है बच्चों, एक गैस चैम्बर है, उसमें बहुत सारे गैस मॉलिक्यूल्स हैं, लाइक this. Molecule भी हो सकते हैं, वो एटम भी हो सकते हैं, it will depend on the nature of the gas. Clear है एकदम? Let's say oxygen, तो उसके केस में मॉलिक्यूल्स बात करेंगे, let's say helium, तो उस केस में हम एटम की बात करेंगे, H E O two. Clear एकदम? अच्छा, मान लो मैं कुछ पैरामीटर यहां पर लिख देता हूं बच्चों, let's say small n standard है, small n is number of moles. Clear बच्चों? <clears throat> कैपिटल एन से मैं डिनोट करूंगा बच्चों टोटल नंबर ऑफ एटम और मॉलिक्यूल।
क्लियर एकदम बच्चों? कैपिटल एन से क्या डिनोट कर रहा हूं मैं? Total number of atom और molecules in this chamber. N A से क्या डिनोट कर रहा हूं बच्चों मैं? एन ए एन ए से क्या डिनोट कर रहा हूं? Avagadro's number, Avagadro's number. और वही क्या होता है बच्चों? One mole, you know that very well. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर एकदम? स्मॉल एम से मैं डिनोट करूंगा बच्चों मास ऑफ वन एटम और मॉलिक्यूल। क्लियर है बच्चों? और बच्चों कैपिटल एम से मैं डिनोट करूंगा Molar mass. Molar mass क्या है वो समझ में आ ही रहा होगा बच्चों, mass of one mole of gas. Capital M से क्या डिनोट करूंगा मैं बच्चों? Molar mass. Molar mass मतलब नाम से चला, molar mass, mass of one mole of gas sample. One mole का मास इतना है। क्लियर बच्चों? और let's say M T से मैं डिनोट करूंगा, एम टी से मैं डिनोट करूंगा total mass of the gas, total mass of the system. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अब देखिए हम कुछ रिलेशन बनाएंगे और वो रिलेशन होंगे हमारी कॉमन सेंस पर बेस्ड। अगर कोई आपसे पूछ ले what is the relation between these three parameters, in three parameters के बीच में क्या रिलेशन हो सकता है, तो ठीक है यार, कैपिटल एन क्या है? Total number of molecules, N क्या है? नंबर ऑफ मोल्स, और एन ए क्या है? Avagadro's number, मतलब number of molecules in one mole. अरे ये है number of molecules in one mole, और एन क्या है? नंबर ऑफ मोल्स, और कैपिटल एन क्या है? टोटल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स और एटम। तो क्या रिलेशन होगा कॉमन सेंस से? क्या रिलेशन होगा? कैपिटल एन बराबर एन इंटू एन ए। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? और we can say N बराबर एन अपॉन में एन ए। क्या मेरी बात समझ में आ रही है बच्चों? क्लियर है एकदम? क्लियर है रिलेशन? सिंपल है एकदम, बिल्कुल इजी टाइम पास रिलेशन है। अच्छा भाई हमें समझ में आ गया भाई। अब मान लो कोई आपसे पूछे what should be the relation between, what should be the relation between small m, M T and capital N, तो क्या रिलेशन होगा? अरे ठीक है यार, एम टी क्या है? टोटल मास, स्मॉल एम क्या है? मास ऑफ वन मॉलिक्यूल, और कैपिटल एम क्या है? टोटल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल और एटम। तो ठीक है यार, सिंपल है। क्या रिलेशन होगा? एम टी बराबर एम टी बराबर एन इंटू स्मॉल एम। बिल्कुल सिंपल है, बिल्कुल इजी है, क्लियर एकदम। अब कोई पूछे आपसे what should be the relation between, what should be the relation between capital M, capital M और स्मॉल एम और let's say capital M small m और एन ए, तो क्या होगा बच्चों? सिंपल सा लॉजिक है, जल्दी जल्दी बोलो क्या होगा, जल्दी जल्दी बोलो। ठीक है भाई, कैपिटल एम क्या है? Molar mass, mass of one mole, और यही क्या है? वन मोल, और स्मॉल एम क्या है? मास ऑफ वन एटम और मॉलिक्यूल। तो क्या होगा?
सिंपल है, कैपिटल एम बराबर कैपिटल एम बराबर N A into small M. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर एकदम। अब बच्चों दोनों इन दोनों को उठा करके डिवाइड कर देते हैं। अगर हम दोनों को उठा करके डिवाइड करेंगे तो देखो एम से एम कट जाएगा, तो क्या आ जाएगा बच्चों, एम टी अपॉन में कैपिटल एम बराबर एन अपॉन में एन ए, और एन अपॉन में एन ए तो मोल्स भी होता है ना, तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं एन बराबर total mass of the sample upon में Molar mass. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? ये रिलेशन आपको केमिस्ट्री में पढ़े होंगे लेकिन आपने रट लिए होंगे, अब आप इनको समझिए। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर है एकदम। अब एन ए की एन ए की यूनिट भी बच्चों को बहुत कंफ्यूज करती है। एन ए की यूनिट वो यहां से निकल जाएगी बच्चों। देखो एन ए को क्या लिख सकता हूं मैं, एन ए को क्या लिख सकता हूं, एन अपॉन में स्मॉल एन, स्मॉल एन की यूनिट क्या होगी, मोल, और ये क्या है, कैपिटल एन क्या है, मॉलिक्यूल्स। क्लियर है? तो एन ए की यूनिट हमेशा यहाँ पर देखिए क्या लिखी रहेगी, एन ए बराबर six point zero three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री मॉलिक्यूल्स या एटम पर मॉलिक्यूल्स या एटम पर मोल। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अब कोई अगर आपसे पूछ ले कि what is the what is the unit of this capital M, capital M की यूनिट क्या होगी, Molar mass की यूनिट क्या होगी, सिंपल है यार, Molar mass की यूनिट क्या होगी, ग्राम पर मोल। ये एन ए की यूनिट क्या है, पर मोल ही तो है। एन ए की यूनिट क्या है, पर मोल, तो इसकी यूनिट क्या होगी, ग्राम पर मोल। क्या मेरी बात समझ में आ रही है बच्चों? क्या मोलर कंसेप्ट एकदम क्लियर है? अब देखिए बहुत टाइम पास क्वेश्चन भी आ सकते हैं। कैसे टाइम पास क्वेश्चन कि मान लीजिए मान लीजिए वो आपसे पूछ रहा है ऑक्सीजन की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है, let's say oxygen. वो आपसे पूछ रहा है बताओ बताओ पचास ग्राम ऑक्सीजन में कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होंगे ऑक्सीजन के। तो ठीक है यार, पचास ग्राम में पूछ रहा है कितने मॉलिक्यूल्स होंगे, तो सिंपल है यार, कंसेप्ट सिंपल है। Molar mass क्या है उसका, Molar mass क्या होता है ऑक्सीजन का, बत्तीस ग्राम पर मोल। उसका क्या मतलब है, उसका क्या मतलब है, देखिए बत्तीस ग्राम में कितने मॉलिक्यूल है बच्चों, six point zero two three into ten power twenty three. यही मतलब हो गया, यही मतलब हो गया इसका, तो क्लियर है। वो let's say fifty ग्राम में पूछ रहा है, अब ठीक है यूनिटरी मेथड, वन ग्राम में कितने होंगे बच्चों मॉलिक्यूल्स ऑक्सीजन के, six point zero two three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री अपॉन में थर्टी टू, एंड फिफ्टी ग्राम में कितने होंगे बच्चों, सिंपली इस फिगर को हम किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, फिफ्टी से। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो इतने मॉलिक्यूल्स अपने को ऑक्सीजन के मिलेंगे। क्या कंसेप्ट एकदम क्लियर है? Molar mass मोलर कंसेप्ट एकदम क्लियर है? क्या ये सारी फिगर आपको समझ में आ रही है? इनको आप नोट करिए, हम आगे बढ़ेंगे। चलिए बच्चों, that means हमने मोलर कंसेप्ट को अच्छे से समझ लिया है। मोल्स क्या है, क्या कैसे वर्क करते हैं, कैसे ये मैथमेटिक्स वर्क करता है, कैसे हम मॉलिक्यूल्स वगैरह निकाल सकते हैं, ये अब हमने बहुत अच्छे से सीख लिया है।
अब बच्चों हम पढ़ने वाले हैं कुछ assumptions kinetic theory of gases की। जब हम Kinetic theory of gases में कुछ अजम्पशंस लेकर के वर्क करते हैं, और ऐसा नहीं है कि वो अजम्पशन है, वो एक्चुअल में वर्क करती हैं यार। बच्चों हमें पढ़ना है आइडियल गैसेस के बारे में। किसके बारे में? आइडियल गैसेस के बारे में। तो कुछ स्लाइट अजम्पशन हम लेकर के चलते हैं, जैसे कि जैसे कि कि मान लो एक गैस चैम्बर है, उसमें आइडियल गैस है। आइडियल गैस का मतलब है कि जितने भी उसके मॉलिक्यूल्स और पार्टिकल हैं वो पॉइंटेड शेप के हैं, बिल्कुल बिल्कुल पॉइंटेड साइज के हैं। मतलब उनका जो साइज है, उनकी जो वॉल्यूम है वो मिनिमम है, मिनिमम बिल्कुल नेग्लेक्टेड है। उनकी वो जो वॉल्यूम है उनके मॉलिक्यूल्स की, उनके जो मॉलिक्यूल्स की जो वॉल्यूम है as compare to the volume of the container, वो नेग्लेक्टेड है। मतलब they are pointed, very very fine pointed particles. जो मॉलिक्यूल्स और एटम्स हैं वो क्या है, जो पार्टिकल्स हैं वो बहुत ही छोटे हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या कंसेप्ट एकदम क्लियर है? अच्छा, और जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ इंटरेक्शन है या फिर इंटरमॉलिक्यूलर स्पेसिंग है आपस में, वो क्या है, बहुत दूर दूर है, वो बहुत दूर दूर है। It is neglected. Intermolecular force क्या है तो आपस में मॉलिक्यूल्स के बीच में जीरो। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? मतलब कि कोई मॉलिक्यूल एक दूसरे को परेशान नहीं कर रहा है, एक भी मॉलिक्यूल एक दूसरे को परेशान नहीं कर रहा है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर है एकदम। और तीसरी, they are moving with very high speed, they are moving with very high speed, that's why we will neglect the effect of gravity. कैसे? मान लो एक मॉलिक्यूल मूव कर रहा है, मान लो ऐसे मूव किया, तो एक्चुअल में तो वो ऐसे मूव करना चाहिए, बट बट इनकी स्पीड इतनी ज्यादा है, इनकी स्पीड इतनी ज्यादा है कि हम इस डिस्टेंस को नेग्लेक्ट करते हैं। मतलब we will neglect the effect of gravity. मतलब मॉलिक्यूल अगर ऐसे जा रहा है तो ऐसे ही जा रहा है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर एकदम। और किसी भी इंस्टेंट पर मान लो एक गैस चैम्बर है क्यूब या क्यूबॉइड शेप में, जितने मॉलिक्यूल्स इधर जा रहे हैं उतने ही मॉलिक्यूल्स इधर जा रहे हैं, उतने ही मॉलिक्यूल्स ऊपर, उतने ही मॉलिक्यूल्स नीचे, मतलब हर डायरेक्शन में इक्वल नंबर ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन है मॉलिक्यूल्स का। That is the only reason That is the only reason the pressure exerted by the molecules on every wall is same. और ये होता ही है ना यार, मान लो एक गैस चैम्बर है रखा हुआ है, ऐसा तो है नहीं ना वो ding dong ding dong dance करता है या ऊपर नीचे उछलता है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? उसका सीधा साधा मतलब यही है कि हर वॉल पर हर वॉल पर लगने वाला प्रेशर सेम है, हर वॉल पर लगने वाला प्रेशर सेम है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या ये वाला पॉइंट भी एकदम क्लियर हो गया? We will neglect the effect of gravity. जितने पार्टिकल इस डायरेक्शन में जा रहे हैं उतने ही पार्टिकल इस डायरेक्शन में जा रहे हैं।
और जितने भी कोलिजन्स होंगे, जितने भी कोलिजन्स होंगे वो सारे के सारे हम कैसे कोलिजन्स लेकर चलेंगे बच्चों? इलास्टिक कोलिजन। इलास्टिक कोलिजन हम पढ़ चुके हैं। सारे के सारे कोलिजन्स कैसे लेके चलेंगे बच्चों हम? Elastic collision. Every collision is elastic. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? मतलब मोमेंटम तो कंजर्व होगा, एनर्जी भी कंजर्व होगा। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर है एकदम? तो ये कुछ बेसिक से ये कुछ बेसिक से अजम्पशंस थे जो हम लेके चलेंगे। और जो मेजर, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट अजम्पशन है वो ये है, all the molecules will follow all the molecules will follow Newton's laws of motion and and ideal gas equation. Now what is ideal gas equation? ये केमिस्ट्री में भी पढ़ाई गई होगी। What is ideal gas equation बच्चों? P V is equals to N R T, most important. इस पर अभी हम बहुत चर्चा भी करने वाले हैं। P V is equals to N R T, that's the ideal gas equation. और ये आइडियल गैस इक्वेशन ये मॉलिक्यूल्स फॉलो करेंगे। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? P is the pressure, pressure exerted by the molecules on the walls of the container. V is the volume of the container. N is the number of moles of the gas. R is what बच्चों? R क्या होता है यहाँ पर? Universal gas constant. Why I am saying universal gas constant? Because it is same for every gas. इसकी वैल्यू क्या होती है बच्चों? eight point three one four, eight point three one four joule per mole per Kelvin. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर है? And T is what here? T is what? Temperature. And T is what? Temperature. और यहाँ पर टेम्परेचर की यूनिट क्या होगी बच्चों? Kelvin. It should not be in degree Celsius. ऐसा यूनिट हर किसी हर चीज ऐसा यूनिट में डाली है, that's why are की value eight point three one four joule per mole per Kelvin. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अच्छा, अब हम यहां पर देखेंगे कि कैसे कैसे हम आइडियल गैस की एक सर्टेन कंडीशन हम निकाल सकते हैं। अच्छा बच्चों, अगर आप बहुत ध्यान से देखोगे तो देखना जरा, क्या मैं इसको लिख सकता हूं P V is equals to, अभी अभी हमने पढ़ा, क्या मैं कैपिटल एन को लिख सकता हूं बच्चों? देखना, क्या मैं कैपिटल एन को लिख सकता हूं एन अपॉन में एन ए आर टी? हाँ बिल्कुल लिख सकता हूं। देखना जरा, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं P by N A, P by P into N A by R, P by R by T will be equals to what? N by V. Now अगर आप बहुत ध्यान से देखोगे what is N by V, इसको हम बोल सकते हैं number of molecules per unit volume, that means number density. इसको हम क्या बोल सकते हैं बच्चों? Number density. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अगर आप बहुत ध्यान से देखोगे, देखिए N A is constant, R is universal constant, that means N by V is directly proportional to P by T. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अब अगर आप बहुत ध्यान से देखोगे, जितने भी मैंने अजम्पशंस बोले बच्चों, जितने भी अजम्पशंस बोले, सबसे मेजर वन कि इन सभी में फोर्स ऑफ इंटरेक्शन हम क्या लेके चलेंगे?
जीरो, मतलब कि ये दोनों ये सभी पार्टिकल क्या है, बहुत दूर दूर है। सभी पार्टिकल क्या है, बहुत दूर दूर है, मतलब इंटरमॉलिक्यूलर सेपरेशन क्या है, बहुत ज्यादा है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? और सभी पार्टिकल की रफ्तार क्या है, बहुत तेज। That's why we will neglect the effect of gravity. ये सारे पॉइंट्स कब फुलफिल होंगे बच्चों? जब ये नंबर डेंसिटी कम होगी या ज्यादा होगी। कॉमन सेंस है, नंबर डेंसिटी क्या होनी चाहिए, कम होनी चाहिए। मतलब पर यूनिट वॉल्यूम में नंबर कम होने चाहिए ज्यादा कम होने चाहिए ना यार, तभी तो इंटरेक्शन जीरो होगा यार। नहीं बात समझ में आ रही है? और ये कम कब होगा? जब प्रेशर क्या होगा कम और टेम्परेचर क्या होगा हाई। That's why आपने एक लाइन सुनी होगी जरूर, नहीं सुनी तो आज नोट कर लो, बहुत जबरदस्त लाइन है, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, स्टार मार्क कर लेना उसको कि all the gases will behave like a ideal gas at low pressure and high temperature, at low pressure and high temperature. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर है एकदम, क्लियर एकदम। और ये तो कई बार क्वेश्चन भी आया, कंपटीशन में कई बार क्वेश्चन आ जाता है, what is the condition of the ideal gas, when the real gas behave like ideal gas. कब सभी भी गैसेस आइडियल गैस की तरह बिहेव कर सकती हैं, कब आप जितने भी लॉज अभी हम पढ़ने वाले हैं वो सारे लॉज रियल गैसेस में भी अप्लाई कर सकते हैं। अरे ये ना यार, at low pressure and high temperature. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या कंसेप्ट एकदम क्लियर है? एकदम कंसेप्ट क्लियर है। अच्छा भाई, अच्छा भाई, बहुत बढ़िया भाई। तो ये सारी बातें अब हमें समझ में आ गई हैं। तो जो भी हम कैलकुलेशन करेंगे अब इन सारी अजम्पशंस को लेकर के करेंगे। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर एकदम कंसेप्ट? इनको आप नोट करिए, हम आगे बढ़ेंगे। चलिए बच्चों, अब हम देखते हैं एक्सप्रेशन ऑफ प्रेशर। ये जो प्रेशर की बात हमने करी, एक्सप्रेशन ऑफ प्रेशर, हेडिंग डाली expression of pressure exerted by the ideal gas on the wall of a container. Let us assume, हम एक कंटेनर अज्यूम कर लेते हैं, क्यूब, क्यूबॉइड, कुछ भी हो सकता है। Let's say उसकी साइड है, ये साइड है एल, और let's say total number of molecules है capital N and small m is the mass of each molecule. अब ये जो सरफेस मैंने शेडेड कर रखी है, let's say इसका एरिया है बच्चों कैपिटल ए, let's say इसका एरिया, और इस पर हमें प्रेशर, इस पर हमें एक्सप्रेशन ऑफ प्रेशर हमें निकालना है। ठीक है बच्चों, क्लियर है? अच्छा देखो, let's say मैं कोई एक मॉलिक्यूल पकड़ लेता हूं, उसका मास है एम, let's say वो इस डायरेक्शन में we x रफ्तार से मूव कर रहा था, ठीक है, we x रफ्तार से मूव कर रहा था। अब वो we x रफ्तार से मूव करता हुआ इस वॉल पर टकराएगा और वापस आएगा। ठीक, अब कुछ अजम्पशंस हम बच्चों यहाँ लेंगे, वो क्या, ये तो मैं पहले ही बता चुका हूं, जितने मॉलिक्यूल्स किसी भी एक टाइम पर इधर जा रहे हैं उतने ही इधर, उतने ही इधर। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या कंसेप्ट एकदम क्लियर है? ठीक है, एकदम कंसेप्ट एकदम क्लियर है। दूसरी बात, मान लो एक मॉलिक्यूल ऐसे जा रहा है, दूसरा मॉलिक्यूल उससे टकराया। अब आप कहोगे सर जब ये दूसरा मॉलिक्यूल टकरा गया तो पहले वाला तो दूसरी डायरेक्शन में चला जाना चाहिए। हाँ ठीक है, लेकिन जो मॉलिक्यूल इससे टकराया है उसने इसकी पोजीशन ले ली।
क्या मेरी बात समझ में आ रही है? Because they are very very small in size, collisions are elastic and its number is very very large. ठीक है, कंसेप्ट एकदम क्लियर है। That means हम मान के चलेंगे कोई एक पार्टिकल पर मैं पक, कोई एक पार्टिकल को मैं पकड़ लूंगा और उसको मैं इस तरीके से मूव कराता रहूंगा और इफेक्ट ऑफ ग्रेविटी तो नेग्लेक्टेड है। ठीक, अब देखो ये मॉलिक्यूल गया, इससे टकराया और वापस आया, सिचुएशन ऐसे बनी, ये मॉलिक्यूल ऐसे टकराया with the momentum m v x, वापस आया with the momentum m v x, कोई एक डायरेक्शन नेगेटिव लेते हुए क्योंकि काइनेमेटिक्स बहुत अच्छे से पढ़ रखी है, तो change in the momentum of one particle of one single molecule वो कितना हो जाएगा बच्चों, कितना हो जाएगा, टू एम we x. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर है? This is a change in the momentum of one particle. अच्छा बच्चों, ये लॉज ऑफ मोशन तो फॉलो करता ही है ना, that means F average will be equals to delta P by delta T, second law of Newton's, that means delta P बराबर F average into delta T. अगर मैं वन सेकेंड ले लूं, वन सेकेंड ले लूं तो simply change in the momentum ही क्या होगा, force exerted by the particles on the wall of the container. ठीक है, चलो ये change in the momentum of one molecule हुआ। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर है एकदम? अच्छा भाई, अच्छा भाई, अब अगर मान लो मैं आपसे एक चीज पूछूं, एक क्वेश्चनिंग करूं, what is the time taken, what is the time taken by one molecule between two successive collision with this wall, वो क्या होगा? तो देखिए, सुनना जरा ध्यान से, ये वॉल, ये मॉलिक्यूल इससे टकराया, स्टॉप वॉच ऑन कर लो, फिर वापस गया, इस वाली वॉल से, सामने वाली वॉल से टकराया, फिर वापस आया और फिर इससे टकराया, स्टॉप वॉच ऑफ कर दो। मतलब कहानी क्या हुई, कहानी क्या हुई, ये वाला मॉलिक्यूल से टकराया, टकराया, स्टॉप वॉच ऑन, ये यहां गया, फिर वापस आया और ये सेकंड कोलिजन हो गया। तो देखो इसने कितनी दूरी तय करी, एल एल, क्या मेरी बात समझ में आ रही है? टू एल, क्लियर है? कितनी रफ्तार, we x, तो कितना टाइम लग गया बच्चों, two L by V x. ठीक, क्लियर है? अब मैं आपसे पता है क्या पूछने जाऊंगा, अब मैं आपसे पता है क्या पूछूंगा, सौ बॉल की कीमत हजार रुपए है, तो एक बॉल की कीमत क्या हुई, अरे हजार बटे सौ डिवाइड कर दे, क्लियर है एकदम। So time taken by one molecule between two successive collision is this. तो अगर मैं पूछ लूं number of collisions, number of collision या collision frequency, number of collision per second, एक सेकंड में कितने कोलिजन होंगे, अरे तो ठीक है यार, इनवर्स कर V x by two L, one को इससे डिवाइड कर दे, वन को इससे डिवाइड कर दे। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या कंसेप्ट एकदम क्लियर है? अब मैं इन दोनों की अगर मल्टीप्लाई कर दूं तो क्या आ जाएगा बच्चों, क्या आ जाएगा जल्दी बोलो, change in the momentum of one molecule in one second, single molecule की वन सेकेंड में ये क्या आ जाएगा, two m v x into v x by two L, two से टू एल गया, that means m v x square by L. So that's the expression of change in the momentum of one molecule in one second and that's the expression of force. यही क्या है फोर्स, यही क्या है फोर्स। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर एकदम? अच्छा भाई समझ में आ गया। That's the expression of force exerted by one molecule on this wall. कितने मॉलिक्यूल है? एन। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर है एकदम, कंसेप्ट एकदम क्लियर है। तो what is the expression of total force? Total force क्या होगी? सिंपली यार m by L common, simply यार v x one square plus v x two square plus v x three square up to v x n square. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अच्छा भाई, अब अगर आप बहुत ध्यान से देखोगे ये बात तो तय है ना यार, प्रेशर तो हर जगह सेम लग रहा है। क्यों लग रहा है पता है? जितने मॉलिक्यूल इधर जा रहे हैं उतने ही इधर, उतने ही ऊपर, उतने ही नीचे। क्या हर मॉलिक्यूल की रफ्तार एक डायरेक्शन में सेम है? नहीं, हर मॉलिक्यूल की डायरेक्शन, हर मॉलिक्यूल की रफ्तार किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में सेम नहीं होगी, ये तो इलॉजिकल है। लेकिन किसी एक डायरेक्शन में उन सभी मॉलिक्यूल्स के रफ्तार का सम क्या होगा? Same. That means summation of V x will be equal to summation of V y will be equal to summation of V z. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर है एकदम, कंसेप्ट एकदम क्लियर है। अच्छा भाई, इसको बच्चों देखो हम क्या लिख सकते हैं, सिंपली इसको क्या लिख सकते हैं, m by L summation of V x square, that is fine, okay. अब देखो किसी भी एक पार्टिकल, किसी भी एक पर्टिकुलर पार्टिकल की, let's say one first particle की वेलोसिटी मैं क्या लिख सकता हूं, सिंपली फर्स्ट पार्टिकल की वेलोसिटी मैं सिंपली क्या लिख सकता हूं वेक्टर फॉर्म में, सिंपली क्या लिख सकता हूं बच्चों, v x i cap plus v y j cap plus v z k cap. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? और मैग्नीट्यूड की बात करूंगा तो मैग्नीट्यूड तो ओपन करना आता ही है, सिंपली we one square बराबर v x one square plus v y one square plus v z one square. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? सिंपली यहाँ पर वन वन डाल दो, सिंपली सिंपली सेकंड पार्टिकल की लिखनी हो तो सिंपली यार v x two square plus v y two square plus v z two square, और ऐसे करते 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 सिंपली अगर एनथ पार्टिकल की लिखनी हो बच्चों तो v x n square plus v y n square plus v z nth square. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? मान लीजिए इन सबको मैं ऐड कर देता हूं तो यहाँ पर क्या आ जाएगा बच्चों, simply v square summation v square summation v x square summation v y square और समेशन वी जेड स्क्वायर. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अब देखो बच्चों, जब ये सब सेम है तो इनका स्क्वायर भी सेम होगा। That means क्या मैं यहां लिख सकता हूं ऐसे बच्चों, summation v square will be equal to three times summation v x square, v x v y v z सबको v x v x v x put करते जाओ। That means summation v x square की जगह बच्चों मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूं, simply M by L M by L by three summation V square. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या कंसेप्ट एकदम क्लियर है? एकदम क्लियर है। अच्छा भाई, अब मुझे अगर प्रेशर निकालना तो ये क्या आ गया बच्चों? Total force. ये क्या आ गई बच्चों? Total force. Clear है। अब मुझे प्रेशर निकालना है तो एरिया से डिवाइड कर दो यार, तो प्रेशर सिंपली क्या आ जाएगा? F by A, that means M by three A L summation V square. बच्चों ए इंटू एल क्या हो जाएगा? एरिया इंटू लेंथ क्या हो जाएगा बच्चों? Area into length volume, that means M by V summation M by three V summation V square. That's the expression of pressure. इसको लेकिन अभी हम और मॉडिफाई करेंगे। क्या ये कंसेप्ट एकदम समझ में आ रहा है बच्चों? क्या एक्सप्रेशन समझ में आया है? अच्छा बच्चों, एक कंसेप्ट होता है वीआरएमएस का, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है वीआरएमएस का। क्या वीआरएमएस क्या होता है? वीआरएमएस बेसिकली होता है बच्चों, वीआरएमएस बेसिकली होता है बच्चों रूट मीन स्क्वायर। ट्वेल्थ में तो बहुत यूज होगा इसका, I I R M S, V R M S, voltage और करंट के लिए। वीआरएमएस क्या होता है बच्चों? Root mean square. क्या? Root mean square. तो वीआरएमएस मतलब रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी। इसका क्या मतलब है? देखो शुरुआत तो यहां से हुई, रूट मीन और स्क्वायर, लेकिन हम जब सॉल्व करते हैं तो ऐसे करते हैं बच्चों, पहले स्क्वायर करेंगे, फिर मीन निकालेंगे, फिर उसका अंडर रूट करेंगे। तो स्क्वायर करेंगे बच्चों, ये रहा स्क्वायर कर दिया, सभी वेलोसिटीज का स्क्वायर कर दिया, ठीक है ना बच्चों, सभी वेलोसिटीज का स्क्वायर कर दिया, ठीक है। अब उसके बाद मीन निकालेंगे। मीन कैसे निकालते हैं बच्चों? नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन से डिवाइड कर दो। मतलब कि मतलब कि पहले मैंने स्क्वायर किया, that means ये आ गया, अब मैंने मीन निकाल लिया। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अब मैं अंडर रूट कर दूंगा तो क्या आ जाएगा बच्चों? ये V R M S, root mean square, पहले स्क्वायर फिर मीन फिर अंडर रूट। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या वीआरएमएस का कंसेप्ट एकदम क्लियर है? अब दोनों साइड अगर मैं स्क्वायर कर दूंगा बच्चों तो क्या आ जाएगा? Summation V square by N will be equals to V square R M S, V R M S का स्क्वायर। क्या आपको रूट मीन स्क्वायर समझ में आ रहा है? रूट मीन स्क्वायर का कंसेप्ट एकदम समझ में आ रहा है। और इसी को बोलते हैं बच्चों root mean square velocity of the particles, root mean square velocities of the particle. अब हम इसको रिलेट कर सकते हैं यहाँ पर कैसे? देखो बच्चों, एन से डिवाइड मल्टीप्लाई कर दो तो प्रेशर क्या आ गया बच्चों? एन से डिवाइड मल्टीप्लाई करने के बाद एम एन अपॉन में three V summation V square by N, और ये क्या बन जाएगा बच्चों? Root mean square. तो प्रेशर का एक्सप्रेशन क्या आ गया बच्चों? पी बराबर N M by three V V R M S का स्क्वायर। अब इस वी को इधर ले जाऊंगा, सो पीवी बराबर पीवी बराबर N M by three V R M S का square. That's the most important expression बच्चों, बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन है। बहुत सारे कंसेप्ट हम यहां से निकालने वाले हैं। क्या आपको ये लॉजिक इस कंसेप्ट समझ में आया? एक बार रिकॉल कर लेते हैं। This is what the change in momentum of one particle. ये क्या निकाला मैंने, time taken time taken by one molecule between two successive collision with this wall, जहां पर प्रेशर निकालना है वो simply two L by V X आएगा। अब वन सेकंड में वन सेकंड में नंबर ऑफ कोलिजन्स, वन को इससे डिवाइड कर दो, वन सेकंड को इससे डिवाइड कर दो, ये आ गया। उसके बाद change in the momentum of one particle in one second, वो इतना आ गया, और वही क्या होती है बच्चों, फोर्स। उसके बाद बच्चों टोटल फोर्स कितनी आ गई, इतनी आ गई। उसके बाद ये कुछ लॉजिक हमने निकाले हैं, ठीक है, क्लियर है। वी आर एम एस हमने निकालना सीखा, स्क्वायर करके मीन निकालो फिर अंडर रूट कर दो, वही वी आर एम एस होता है, ठीक है बच्चों। उसके बाद ये सब बेसिक बेसिक पॉइंट्स हमने क्लियर करे और ये एक्सप्रेशन हमने निकाला P V equals to N M by three V R M S का स्क्वायर। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? इसको आप नोट करिए, अभी बहुत इंपॉर्टेंट रिजल्ट हम यहां से निकालने वाले हैं। चलिए बच्चों, तो प्रेशर का बहुत ही इंपॉर्टेंट, चलिए बच्चों, सो प्रेशर का बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलेशन हमने यहाँ ड्राइव किया, बहुत जबरदस्त रिलेशन है यार। अगर वी आर एम एस बहुत अच्छे से नहीं क्लियर हुआ वहां पर तो मैं फिर बता देता हूं वी आर एम एस को कैसे निकालेंगे। मान लीजिए एक चैम्बर है, गैस चैम्बर, उसमें एन नंबर ऑफ पार्टिकल्स हैं, वो सभी के सभी अलग अलग रफ्तार से मूव कर रहे हैं। क्लियर है एकदम। Let's say V one, V two, V three and V N. So V R M S को निकालने का तरीका, सबसे पहले सभी का स्क्वायर करिए, V one square plus V two square and up to V N square, और ऐड कर दीजिए और एन से डिवाइड कर दीजिए। ये क्या कर दिया आपने, स्क्वायर निकाल के मीन कर दिया, स्क्वायर निकाल के मीन कर दिया। अब इसका अंडर रूट ले लीजिए और यही क्या हो जाएगा बच्चों, वी आर एम एस। ठीक, क्लियर है। तो इसको शॉर्ट फॉर्म में मैं ऐसे कर सकता हूं, summation V square by N बराबर वी आर एम एस और summation V square by N बराबर we square R M S. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर है। तो हम हर मॉलिक्यूल की रफ्तार ना पढ़ने की बजाय हम क्या पढ़ते हैं, किस चीज की स्टडी करते हैं, root mean square velocity V R M S. ये हमारी कैलकुलेशन को बहुत आसान कर देती है। क्लियर है एकदम? क्या मेरी बात समझ में आ रही है? आप सुनिए जरा, क्योंकि सारे के सारे कोलिजन इलास्टिक हैं तो हम ये मान के चलेंगे कि kinetic energy of the system molecule is conserved constant and all the molecules are moving with root mean square velocity. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर बच्चों? यहां पर चलते हैं। चलो, अगर आप बहुत ध्यान से देखोगे बच्चों, अगर आप बहुत ध्यान से देखोगे, अब हम आरएमएस वेलोसिटी को थोड़ा सा डिटेल में एनालिसिस कर लेते हैं। एम क्या था यहाँ पर, mass of one molecule, N क्या था, टोटल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स। तो बच्चों ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन क्या बन गया, टोटल मास। ध्यान से देखिए, ये जो मैंने डॉटेड गोले में बना दिया है ये क्या बन गया बच्चों, टोटल मास। अब देखो बच्चों, अगर मैं ऐसे लिख दूं one by three M N upon में V into V R M S का स्क्वायर, तो देखिए बच्चों ये क्या बन जाएगा, टोटल मास अपॉन में वॉल्यूम क्या हो जाएगा बच्चों, मास अपॉन में वॉल्यूम क्या हो जाता है, टोटल मास अपॉन में volume, density, density of the gas. तो क्या आ गया बच्चों, P बराबर rho by three simply V R M S का स्क्वायर। तो बच्चों V R M S का एक्सप्रेशन क्या आ गया, simply under root three P by rho. So एक एक्सप्रेशन हमने यहाँ निकाल दिया V R M S का under root three P by rho. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? इसको अब हम और मॉडिफाई करते हैं बच्चों। देखो आइडियल गैसेस के बारे में ही तो पढ़ रहे हैं ना, तो आइडियल गैस इक्वेशन तो फॉलो कर ही रही होगी ना, P V is equals to N R T. Clear है? क्या मैं बच्चों ऐसे लिख सकता हूं, P V is equals to, देखिए जरा, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं बच्चों, N को total mass, total mass M T R upon में Molar mass. क्लियर है एकदम? क्या मैं इस वॉल्यूम को इधर ले जाऊं, क्या मैं इस वॉल्यूम को इधर ले जाऊं, सो P बराबर टोटल मास अपॉन में volume R T by molar mass, और ये क्या बन गया बच्चों, density rho. That means P बराबर rho R T by M. इसको हमने मॉडिफाई कर लिया आइडियल गैस इक्वेशन को। तो देखिए बच्चों, क्या मैं P bye रो को लिख सकता हूं R T by M? Yes we can write. तो बच्चों ये मैं एक्सप्रेशन यहाँ पे डाल सकता हूं क्या, सो V R M S को लिख सकता हूं बच्चों under root three R T by M. बहुत इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन बच्चों, बहुत प्रॉब्लम आती है, बहुत सारी प्रॉब्लम आती है। कैसे प्रॉब्लम आती है बच्चों, एक कंटेनर है, एक कंटेनर है उसमें ऑक्सीजन गैस है, उसमें क्या है, ऑक्सीजन गैस है, उसका कंटेनर का टेम्परेचर है सत्ताईस डिग्री सेल्सियस, कंटेनर का टेम्परेचर कितना, सत्ताईस degree Celsius. Find the root mean square velocity of the molecules. तो निकालना है यार डायरेक्ट, थ्री की जगह थ्री डाल, आर की जगह eight point three one four डाल, टी की जगह क्या डालोगे ट्वेंटी सेवन, गलत, टी की जगह क्या डालोगे ट्वेंटी सेवन, नहीं, the temperature must be in Kelvin, temperature must be in Kelvin, सब कुछ ऐसा यूनिट में चल रहा है। और एम की जगह क्या डालोगे बच्चों, मॉलिक्यूलर मास, जो कि कितना होता है थर्टी टू, लेकिन आंसर गलत आएगा। क्यों? यही मिस्टेक करते हैं। सिंपल सा फॉर्मूला है, फॉर्मूला सिंपल है, बहुत ईजी है, ऐसी डायरेक्ट बहुत ईजी है, लेकिन मिस्टेक क्या होती है, पहली मिस्टेक टेम्परेचर को डिग्री सेल्सियस में डाल देते हैं, गलत। दूसरी मिस्टेक मास को थर्टी टू ग्राम पर मोल है बच्चों, वो अगर आप बहुत ध्यान से देखोगे आर और टी एस I unit में है, सो ग्राम को ग्राम नहीं केजी में कन्वर्ट करो तो क्या आएगा thirty two into ten is power minus three.
K G में करना है, इस बात को ध्यान रखना, इसको नोट करके लिख लो। While using this relation V R M S बराबर under root three R T by M, T must be in Kelvin and this M molar mass of that gas must be in kgs. That means उस Molar mass को जो कि आपको पता होगा ऑक्सीजन का इतना होता है, हीलियम का इतना होता है, उसको टेन पावर माइनस थ्री से मल्टीप्लाई करो। क्यों करो? ताकि वो केजी में आ जाए। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या ये बिल्कुल इजी लग रहा है? क्या वीआरएमएस क्लियर है? एक बार बच्चों एक क्वेश्चन आया कंपटीशन में, एक क्वेश्चन आया है यहां पर, on increasing the pressure what will be the effect on increasing the pressure, what will be the effect on the R M S speed? It will increase, decrease, remains constant या none of these. Most of the answer बच्चे लगाएंगे it will increase because V R M S is directly proportional to pressure, but वो गलत होगा, वो गलत होगा क्योंकि डेंसिटी भी तो है यार, और प्रेशर डेंसिटी के साथ जो है संबंधित है। On changing the pressure density भी तो चेंज हो सकती है ना यार। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर है एकदम? तो on changing the pressure what is the effect of what is the effect on V R M S? No comments, अगर हमें टेम्परेचर के बारे में कुछ नहीं पता। If I am saying temperature is constant, तो देखिए R constant, T constant, M constant, R और M तो कांस्टेंट है ही। If I am saying temperature is constant, so this whole term is constant, that means P by rho is constant, that means P is directly proportional to rho, that means अगर आप P बढ़ाओगे तो rho भी बढ़ेगा, लेकिन उनका रेशियो कांस्टेंट रहेगा। सो मैं कह सकता हूं it is constant. On increasing the pressure there is no effect on V R M S if temperature is constant. अगर टेम्परेचर के बारे में कुछ बात नहीं है तो ऑन इंक्रीजिंग और decreasing the pressure no comment. अरे मुझे क्या पता, कैसे पता यार डेंसिटी कैसे चेंज होने वाली है अब। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो इसको अंडरलाइन करके लिख लेना कि भाई जब तक हमें टेम्परेचर का ज्ञान नहीं होगा हम ये नहीं बता सकते कि प्रेशर वेरी करने से वीआरएमएस कैसे वेरी होगा। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या ये लॉजिक्स एकदम क्लियर है? क्या ये एक्सप्रेशंस एकदम क्लियर है? वीआरएमएस क्लियर है? अब हम एनर्जी की बात करने जा रहे हैं, इसको हम कर देते हैं साइड में, ठीक है बच्चों। अच्छा आप सुनो, एनर्जी की चर्चा सुनो बच्चों, देखो बहुत ध्यान से सुनना, बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है और बच्चे बहुत कंफ्यूज रहते हैं इन कंसेप्ट्स में, इसको बहुत ही ध्यान से समझिएगा। सुनो जरा, देखना जरा, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं? ये क्या है बच्चों? Total mass. ये क्या है? Total mass. Kinetic energy. V R M S क्या है? वीआरएमएस क्या है? Basically translational velocity. सुनना जरा, देखो ध्यान से सुनो, मैं वर्ड क्या यूज कर रहा हूं, ट्रांसलेशनल। रोटेशन की बात अभी मैं नहीं कर रहा, Translational velocity. V R M S क्या है बच्चों? Translational velocity. Translation समझ रहे हो ना, ट्रांसलेशन समझ रहे हो ना, ट्रांसलेशनल, रोटेशनल और वाइब्रेशनल, तीन तरीके की काइनेटिक एनर्जी इन्वॉल्व करूंगा मैं बाद में जाकर। अभी फिलहाल क्या है देखो, वीआरएमएस मतलब ऐसे लीनियरली मूव कर रहे हैं सब, सो ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी। तो देखना ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी को मैं ऐसे लिख सकता हूं ना बच्चों, हाफ टोटल मास कितना होगा बच्चों, टोटल मास कितना होगा एम एन इंटू स्पीड कितनी है बच्चों, वीआरएमएस का स्क्वायर। ठीक है बच्चों, ऐसे मैं इसको लिख सकता हूं। अच्छा भाई समझ में आ गया भाई। अब देखो बच्चों इसको क्या मैं टू से मल्टीप्लाई डिवाइड कर सकता हूं, तो मैं ऐसे लिख सकता हूं ना, P V is equals to two से मल्टीप्लाई डिवाइड किया, so two by three into half M N V R M S का स्क्वायर। और देखो बच्चों क्या बन गया ये, ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी। सो बच्चों ये क्या बन गया, P V is equals to two by three into K या फिर E, whatever it is. Clear है एकदम। अब देखो ये क्या बन गया, P बराबर two by three K by V। K by V क्या हो गया बच्चों, translational kinetic energy per unit volume. Let's say इसको हम डिनोट कर देते हैं E से। सो ये बन गया बच्चों P बराबर टू बाय थ्री E। मतलब कि हमने प्रेशर को एनर्जी से रिलेट कर लिया, बहुत इंपॉर्टेंट। हमने प्रेशर को किससे रिलेट कर लिया बच्चों, एनर्जी से। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या ये लॉजिक क्लियर है बच्चों? ये लॉजिक एकदम क्लियर है? अच्छा समझ में आ गया भाई। अब देखिए एक बहुत ही जबरदस्त एक्सप्रेशन मैं निकालने वाला हूं, यहीं से सब कुछ यहीं से निकलेगा। देखना बच्चों, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं, देखना जरा, K बराबर K बराबर यहां से यहां से क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं बच्चों, K बराबर थ्री बाय टू पीवी। और ये K क्या है, ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी। ये K क्या है, ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी। ये E क्या kinetic energy per unit volume है। क्लियर है एकदम। अच्छा भाई पीवी लिख सकता हूं। अच्छा क्या मैं पीवी को लिख सकता हूं एनआरटी, क्या मैं पीवी को लिख सकता हूं एनआरटी, तो क्या बन गया three by two N R T. बहुत इंपॉर्टेंट। सो काइनेटिक एनर्जी बराबर three by two N R T, बहुत इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन। बाद में जाकर के इसी को हम law of equipartition of energy के नाम से पढ़ेंगे, मैं रिकॉल कराऊंगा। बहुत इंपॉर्टेंट यार, अगर आप बहुत ध्यान से देखोगे साफ साफ पता चल रहा है kinetic energy is purely the function of temperature. और मैंने बताया था कि टेम्परेचर का संबंध, टेम्परेचर का संबंध किससे होता है, energy of the molecule per unit volume, average energy of the molecule per unit volume. On increasing the temperature you are simply increasing the energy बच्चों। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या एक एक कंसेप्ट आपका क्लियर होता जा रहा है? क्या लॉजिक सारे एकदम क्लियर है? बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन है बच्चों, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। न्यूमेरिकल्स मैं नहीं कर रहा हूं क्योंकि सिंपल फॉर्मूला बेस्ड होते हैं, लेकिन बच्चों को एक्सप्रेशन ही नहीं पता होते, बच्चों को फील ही नहीं आता, कनेक्टिविटी ही नहीं हो पाती।
इवन जो हम स्टेटमेंट बोलते हैं वो भी बच्चे कनेक्ट नहीं कर पाते। ये देखिए सब कुछ यहां पर कोरिलेटेड है, सब कुछ इसी एक्सप्रेशन से मैंने निकाल दिया। इवन आपने केमिस्ट्री में पढ़े होंगे बॉयल्स लॉ, चार्ल्स लॉ, सब कुछ यहां से आ जाएगा। <coughs> आइडियल गैस इक्वेशन तक यहां से आ जाएगी, सब कुछ यहां से आ जाएगा। बहुत जबरदस्त रिलेशन है यार, बहुत जबरदस्त, बहुत जबरदस्त। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या कंसेप्ट एकदम क्लियर है? कंसेप्ट एकदम क्लियर है। यहाँ पर हमने वी आर एम एस के अलग अलग एक्सप्रेशन निकाले, यहाँ हम काइनेटिक एनर्जी को देख पा रहे हैं, कैसे कैसे हम चीजों को रिलेट कर पा रहे हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या कंसेप्ट एकदम क्लियर है? क्लियर है? ध्यान रखना है, इसको नोट करके लिख लेना। This is not the total energy, this is just the translational kinetic energy which is three by two N R T. और देखते हैं बच्चों, इस पर और डिटेल में चर्चा करते हैं। अच्छा एक बात बताओ बच्चों, क्या आपने P V is equals to N R T ये तो पढ़ा ही है ना? P V is equals to N R T तो ये हमने पढ़ ही रखा है। अच्छा भाई, P V is equals to N R T, ठीक। क्या मैं इसको लिख सकता हूं? देखना बच्चों, P V is equals to capital N by N A R T. देखना बच्चों, N R by N A into T. Simple है, कुछ नहीं करा मैंने। एन को लिख सकता हूं मैं capital N by N A, और इस एन ए को मैं इधर ले गया। अब देखो ये भी कांस्टेंट, ये भी कांस्टेंट, तो एक और नया कांस्टेंट बन गया बच्चों, एक और नया कांस्टेंट बन गया जिसको हम बोलते हैं P V is equals to N K T, where K is what? Boltzmann constant. ये कौन सा कांस्टेंट बन गया बच्चों? Boltzmann constant. और ये के क्या है? आर अपॉन में एन ए। इसकी वैल्यू क्या होगी बच्चों? देखो यूनिट के साथ निकालेंगे। देखो बच्चों, आर क्या होगा? Eight point three one four joule per mole per kelvin, और एन ए क्या होगा बच्चों? Six point zero two three into ten power twenty three, क्या होगा? Six point zero two three into ten power twenty three molecules per mole. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर है एकदम? देखो मोल से मोल कैंसिल आउट हो जाएगा और ये कांस्टेंट नंबर आएगा बच्चों। इसकी वैल्यू आपको ध्यान रखनी है, ये होती है बच्चों one point three eight into ten power minus twenty three joule per kelvin. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर है? तो एक नई इक्वेशन बन गई बच्चों, P V is equals to N K T, where N is the here N is the number of molecules. बस यही ध्यान रखना है, P V is equals to N R T is used when we are dealing with the mole, when we are dealing with one mole. जब हम मोल के साथ डील कर रहे हैं, एक मोल सैंपल के साथ डील कर रहे हैं। P V is equals to N K T is used when we are dealing with one molecule. Mole के अंदर भी चलेगा, हम मॉलिक्यूल की बात कर रहे हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है?
क्या कंसेप्ट एकदम क्लियर है? एकदम क्लियर होते जा रहे हैं कंसेप्ट। बच्चों को यही नहीं पता होते बोल्ट्जमैन कांस्टेंट क्या, अरे कुछ नहीं है, यहां से आया है, सब कुछ सिंपल है। ये कब लगाएंगे, ये कब लगाएंगे, अरे सिंपल है यार। When you are dealing with the one mole sample, so use this equation. When you are dealing with the mole के अंदर भी घुस गए हो आप, एक एक मॉलिक्यूल को डील कर रहे हो, तो ये इक्वेशन यूज करो। सेम केस इसको भी हम मॉडिफाई कर सकते हैं बच्चों। देखो के, देखो यहाँ से देखिए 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 यहाँ पर के को क्या लिख सकता हूं मैं बच्चों, यहाँ पर थ्री बाय टू एन की जगह अगेन क्या लिख सकता हूँ N by N A, that means N by R by N A into T, और ये क्या बच गया बच्चों, आर बाय एन ए क्या बन गया के, that means ये क्या आ गया three by two N K T. तो काइनेटिक एनर्जी का एक और expression three by two N K T. अब बच्चा कंफ्यूज, ये कब यूज करूं, ये कब यूज करूं। अबे जब तुझे काइनेटिक एनर्जी निकालनी है एक पर्टिकुलर मोल सैंपल की, एक मोल सैंपल, दो मोल सैंपल, तीन mole sample at an at any temperature, use that relation. अगर तुझे मोल के अंदर भी एक एक मॉलिक्यूल की एनर्जी चाहिए तो यूज that relation. मान ले क्वेश्चन आ गया, क्वेश्चन आ गया कि यार एक गैस सैंपल है, उसमें जो है इतने मॉलिक्यूल्स हैं ऑक्सीजन के, है ना, मान ले तीन सौ केल्विन टेम्परेचर है, एक मान ले पांच मॉलिक्यूल की काइनेटिक एनर्जी निकालनी है, translation kinetic energy, use that relation three by two पांच इंटू के की जगह के और टी की जगह टी। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्या सारी चीजें आपको समझ में आ रही हैं? बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज आज मैंने यहाँ डिस्कस करी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? यही कंसेप्ट देखिए बच्चों, अगर मैं एन की जगह यहाँ वन डाल दूं तो देखो कितना आ जाएगा three by two K T. N की जगह मान ली मैं वन डाल दूं तो कितना आ जाएगा three by two K T. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? यहाँ पर एन की जगह वन डाल दूं तो कितना आ जाएगा three by two R T. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? आगे जाके यहीं से ही मैं इसको law of equipartition of energy को आगे पढ़ाऊंगा, आगे पढ़ाऊंगा law of equipartition of energy, वो यहीं से ही आएगा। ऑल्दो वो लॉ है लेकिन आया सब कुछ यहीं से ही है। बहुत इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन, मैं फिर बोल रहा हूं, रिकॉल करते हैं हम, ये हमने ड्राइव किया था, ये वी आर एम एस के कंसेप्ट हमने निकाले, वी आर एम एस का एक और नया रिलेशन हमने निकाला, फिर हमने कमेंट किया ऑन the pressure, ये इसको P V equals N R T को हम मॉडिफाइड फॉर्म में लिख सकते हैं डेंसिटी की टर्म में। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? उसके बाद हमने प्रेशर और काइनेटिक एनर्जी को रिलेट कर डाला, प्रेशर और काइनेटिक एनर्जी को रिलेट कर डाला। उसके बाद हमने काइनेटिक एनर्जी के अलग अलग एक्सप्रेशन निकाले, उसके बाद हमने बोल्ट्जमैन कॉन्स्टेंट पढ़ा। बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है ये वाला। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर एकदम? सो इस लेक्चर को आज हम यहीं रोकते हैं। बार बार इसको देखना बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई भी डाउट आए आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में we will start with some more important concept, then we will start the thermodynamics. Clear है? Thank you.